मैं जनरली आपको अपना प्रॉफिट दिखाता नहीं हूँ, लेकिन आज मेरे को 1100 का प्रॉफिट दिखाने में काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। मैंने ज़्यादा प्रॉफिट नहीं, ग्यारह सौ रुपये कमाए हैं, लेकिन I am very much satisfied with this profit, क्योंकि ये मैंने आज इंट्राडे के अंदर ही कमाया है। इंट्राडे में ही मैंने कुछ शेयर खरीदे थे, जो कि मैंने इंट्राडे में ही इसको स्क्वायर ऑफ कर दिया है। और लास्ट ट्रेडिंग प्राइस आप देख सकते हैं 594, एवरेज नहीं दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने सारे शेयर सेल कर दिए हैं जो खरीदे थे। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि किस लेवल पे मैंने इसको ख़रीदा था और किस लेवल पे सेल किया है। एक्चुअली मेरे इसमें कोई अलॉटमेंट नहीं आई थी, मैंने जो भी अपने फैमिली मेम्बर के और अपने इसमें अलॉटमेंट लगाए थे, प्रभु की कृपा से कोई भी अलॉटमेंट नहीं आया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन प्रभु ने ग्यारह सौ रुपये का प्रॉफिट दे दिया, तो चलो कोई बात नहीं। कल क्रिसमस है तो कल के हमारे ब्रेड वगैरह का, या कल हम बर्गर किंग में जाके जो यहाँ पे बेक्टर फूड सप्लाई करते हैं बंद वगैरह, वहाँ जाके मुंह मीठा कर लेंगे। बर्गर किंग से याद आया, प्रभु की कृपा से वहाँ पे एक अलॉटमेंट अपने को आई थी और उसमें मैंने सेम डे ही प्रॉफिट बुकिंग कर लिया था। सारे शेयर मैंने सेल कर दिए थे, सेवनटीन थाउजेंड समथिंग का उसमें प्रॉफिट हुआ था। ऑल्दो वो शेयर अभी एक सौ अस्सी नब्बे के आसपास चल रहा है, हाई उसने दो सौ का मारा था। और लास्ट मैंने सेलिंग किया था सेम डे, हाईएस्ट जो इसका सर्किट था वन थर्टी एट के अप्रोक्स। अगर मैं अभी तक होल्ड करता तो उसमें अच्छा खासा प्रॉफिट होता, मेरे ख्याल से सत्रह हज़ार की बजाय ये पच्चीस या तीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट होता। लेकिन कोई बात नहीं, मैंने आपको बता रखा है अपना पेट भर जाए महासागर का पानी पी के, उसके बाद पानी छोड़ देना चाहिए। महासागर का आप चाहो सारा पानी पी लो, ऐसा नहीं हो सकता, पी तो बिल्कुल नहीं पाओगे, लेकिन उसमें डूब जरूर जाओगे। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने किस लेवल पर इसको आज परचेजिंग करना स्टार्ट किया था। आप देख सकते हैं मॉर्निंग में से दस बजे के आसपास ही मैंने शेयर को पकड़ना स्टार्ट कर दिया। जब मैंने देखा कि 600 के आसपास सर्किट लग रहा है, उस टाइम पूरी एनालिसिस हमें करनी होती है कि कितने बायर खड़े खड़े हैं सौदे के लिए, कितने सेलर खड़े हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं एज अ डिस्क्लोजर, ये मैं आपको अपनी पोजीशन बता रहा हूं, मैं इंट्राडे कभी भी नहीं खेलता हूं। आज मैंने इंट्राडे प्ले किया है after a long time of eight और Ten Years. आठ से दस साल पहले मैंने भारतीय एयरटेल में अच्छा खासा लॉस लिया था, जब मैंने पचास हज़ार के कैपिटल से तीन लाख का माल उठा लिया था मार्जिन मनी से। मेरे को याद है आज भी तीन सौ का मैंने कुछ उठाया था और वो दो सौ साठ पैंसठ पे मैंने लास्ट उसको तीन चार दिन का टाइम मिलता था उस टाइम। उस टाइम ये जीरोधा वगैरह तो शायद नहीं होते थे आज से आठ दस साल पहले। एंजल ब्रोकिंग के साथ मेरा अकाउंट था। अभी आजकल तो मैं जीरोधा यूज़ करता हूँ। अगर आपके पास जीरोधा का अकाउंट नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो उस टाइम मुझे लॉस हुआ था, तो इंट्राडे मैंने काफ़ी टाइम से छोड़ा हुआ है, लेकिन आज प्रभु का आदेश आया, प्रभु की कृपा हुई, तो इस पर मैंने आज आ, प्ले किया। 585 पे ख़रीदा, देन 581 पे ख़रीदा, आप देख सकते हैं नाइन शेयर टेन शेयर। और सेल मैंने दस बज के अट्ठारह मिनट पे ही कर दिया फाइव नाइन्टी सेवन पे, आप देख सकते हैं। उसके बाद अगेन मैंने ख़रीद लिया फाइव एटी सेवन पे टेन शेयर, फाइव एटी वन पे ख़रीदे फिफ्टीन शेयर।
571 पे भी ख़रीदे 15 शेयर। उसके बाद 551 पे लास्ट मैंने ख़रीदा था 14 शेयर। मैंने आपको बताया है कि जितना अपने पास पैसा होता है उसी से हमें गेम खेलनी चाहिए। आज लगभग मैंने पैंतीस चालीस हज़ार रुपये इसके लिए रखा था और उतने का ही मैंने यूज़ किया। ऐसा नहीं कि मार्जिन मनी से मैं चालीस हज़ार से एक लाख का माल उठा लूँ। ये गलती मैंने पहले करी थी तो दोबारा ये गलती मैं नहीं करूँगा। और आपको बताता हूँ, इंट्राडे में आपको बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना चाहिए। Intraday nothing but a falling knife. एक नाइफ़ जो गिर रहा है उसको आप पकड़ोगे तो आपके हाथ कटने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे मैं नीचे गिर रहा था, लेकिन मैं थोड़े थोड़े करके शेयर खरीद रहा था। इससे नीचे और जाता तो मैं और ख़रीदता, क्योंकि मुझे पता था इसमें ऑपरेटर एक ना एक बार सिक्स हंड्रेड के लेवल पे ज़रूर ले जाएगा। और वही हुआ, मेरा इसमें एवरेज जो प्राइस आया था वो फाइव सेवेंटी फोर के समथिंग आया था और मैंने इसको फिर बाद में बेचना स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं 585 पे मैंने बेचना स्टार्ट किया डेढ़ बजे के आसपास, यानी हमने सौदा लगभग लगा लो साढ़े ग्यारह बारह बजे हमने कंप्लीट कर लिया था बाइंग अपना। और सेलिंग के लिए हमने उसके बाद लगभग दो ढाई घंटे वेट किया। 586 पे बेचा, 588 पे बेचा, 590 पे बेचा, उसके बाद लास्ट 593 पे बेचा। हालांकि इसके बाद ये 596 भी गया था, लेकिन कोई बात नहीं, ग्यारह सौ रुपये का प्रॉफिट आ गया, हमारा कल का जुगाड़ हो गया। I am very much happy. मैंने आपको बताया है कि इंट्राडे अपने को नहीं खेलना चाहिए। मैं फिर आपको बता रहा हूँ, आज मेरे को फील हुआ ऐसा कि थोड़ा मैं देख लेता हूँ इंट्राडे करके, क्योंकि अगर ये शेयर क्लोजिंग देता लॉस में, सपोज 560 पे क्लोजिंग देता, 550 पे, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसको मैं होल्ड करता, क्योंकि पैसे मेरे अपने थे, कोई मार्जिन मैंने नहीं उठाया हुआ था कि एक दो तीन दिन में ही मुझे सौदा स्क्वायर ऑफ करना है। और जीरोधा तो वैसे भी टाइम आपको देता ही नहीं है, सेम डे का ही टाइम देता है जीरोधा वो आपको। तो वीडियो आपने लाइक नहीं किया हो तो वीडियो आप लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप में से काफ़ी ऐसे व्यूअर्स हैं जो मेरी वीडियोस तो लगातार देख रहे हैं, लेकिन आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार।